नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? हम फिर वापस आ गए आपके सामने एक नए वीडियो के साथ। अगर आप वीडियो का मेन हिस्सा देखना चाहते हैं तो वीडियो सीधा एक मिनट स्किप करके स्टार्ट कर सकते हैं और सीधे वीडियो के मेन भाग पर पहुंच सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आप देखेंगे ताहिर गोरा और हामिद बसानी दोनों ही पाकिस्तानी मूल के पत्रकार हैं। हालांकि हामिद बसानी पाकिस्तान के नहीं, कश्मीरी मूल के पत्रकार हैं जो कि अपने आप को इंडियन मानते हैं। तो दोस्तों, ये वीडियो में आप देखेंगे ये दोनों डिस्कस कर रहे हैं पाकिस्तान और इसराइल के बारे में और नेतन्याहू की जो विजिट हुई है सऊदी अरेबिया में मोहम्मद बिन सलमान से जो मिले हैं उसके बारे में बात हो रही है और पाकिस्तान अब इजराइल को लेकर क्या आगे की पॉलिसी रखेगा उस बारे में बात होती है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के पहले वीडियो को देखते हैं, फिर इस वीडियो के बारे में करते हैं बात। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट बॉक्स में।
अपनी इंतहाओं को छूते रहते हैं सुबह शाम तो इस सागा को आप कैसे देखते हैं बैरिस्टर हमीद बशानी साहब?
बड़ी ट्रेजिक किस्म की बात है जी ये हिस्टोरिकली अगर देखा जाए। पहली बात यह है कि जो सऊदी अरब ने ये कहा है कि हमारी मुलाकात नहीं हुई है ना, तो ये मेरा बड़ा एक पसंदीदा किस्म का टॉपिक है और मैंने बड़ी इस पर research की है पिछले दो तीन महीने में, जब ये यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने इसराइल को तस्लीम किया और उसके बाद ये बात शुरू हुई कि अब सऊदी अरब की जो है वो बारी है नेक्स्ट, तो इस पे जो बैक एंड फोर्थ जो डिस्कशन हो रही थी उस हवाले से मैंने काफ़ी research वर्क किया है और बड़ा एक फैसिनेटिंग किस्म की इंफॉर्मेशन जिसमें मैं दो तीन कालम भी लिख चुका हूँ मुख्तलिफ अखबारात में। ज़ाहिर है यहाँ डिस्कशन इतनी डिटेल में नहीं है, लेकिन मुख्तसर मैं आपको बता दूँ कि जो पैलेस्टाइन का आम आदमी है ना, जिसके साथ धोखा हुआ है, आम आदमी जिसको इस चक्कर में शुरू में ही नहीं पड़ना चाहिए था, चूँकि हम ये समझते हैं कि इस तरह के मुल्कों पे टेक लगा पे उन पे भरोसा करके उन पे तकिया करके तो आप अपनी आज़ादी की तहरीकें नहीं चला सकते, बल्कि मेरे नज़दीक तो ये एक तरह की आपके वतन दुश्मनी के अलामत होती है कि जब आप इस तरह के अनरिलायबल, मुतलक़ ऐनान, झूठे और मुनाफिक किस्म के लोगों पे तकिया करके तो अपने लोगों को मरवाना शुरू हो जाए। सो अनफॉर्चुनेटली जो पैलेस्टीनियन लीडरशिप का एक बड़ा हिस्सा था उसने ये रोल प्ले किया और बहुत हद तक वो इंटरनेशनल जो इस तरह की इंटरेस्ट कंट्रीज़ और ग्रुप्स थे उनके इंटरेस्ट को उन्होंने फ़लस्तीनियों के खून में रंगा। लेकिन इस दौरान मैं ये research जो मैं कर रहा था कि जो इनकी मुलाकातें हुई ना इसराइल की लीडरों की और अरब लीडरों की, उसकी तो दुनिया की तारीख में कोई मिसाल ही नहीं मिलती। यानी दोस्तों में भी इतनी मुलाकातें नहीं होंगी जो ये डिक्लेयर्ड किस्म के दुश्मन जो है ना इन्होंने आपस में की हैं। कोई एक मुल्क उठा के आप मुझे बता दें जो सबसे अहम तरीन जियोग्राफिकली और हिस्टोरिकली और डेमोग्राफिक के हवाले से नज़दीक तरीन मुल्क उर्दन है, कहते हैं जी पचास परसेंट से भी ज़्यादा वहाँ पॉपुलेशन पैलेस्टीनियन की है। हिस्टोरिकली पैलेस्टीनियन ने उनको एक अपना रहनुमा के तौर पे भी डिक्लेयर किया हुआ था। वो लंबी एक बहस है कि जिसमें उनकी एक लेजिटिमेसी बनती थी कि they can speak for the people of Palestine on their behalf. तो इतने सारे उसके बावजूद सबसे पहले उर्दन की जो खुफिया मुलाकातें हुई हैं इजरायली लीडरों के साथ, और इजरायली लीडरों ने जो उर्दन की दौरे किए और उर्दन के शाहों ने जो है वो भैंस बदल के जो है वो जो इसराइल के दौरे किए, उसकी तफसील एक पूरी किताब की ज़रूरत है। मैं आपको बता दूं सिर्फ इस चैप्टर के लिए को क्लियर करने के लिए। उसके बाद एक मुल्क भी काबिल ज़िक्र ऐसा नहीं, मिस्र को आप देख लें तो उसने तो खैर ओपनली इसराइल को तस्लीम किया और मैं समझता हूँ कि दुरुस्त किया, बजाय मुनाफ़क़त करने के और दो चेहरे लगा के, एक चेहरा अपने अवाम के लिए और एक फ़लस्तीनियन के लिए, तो उनको इस तरह की मुश्किल में डालने के बजाय उन्होंने ठीक किया कि तस्लीम कर लिया बिल्कुल ओपन तौर पे। लेकिन बहुत सारे जो दूसरे मुल्क थे जो इस मुनाफ़िकाना जो तर्ज़ अमल है उसका उन्होंने बरकरार रखा, जिसमें आप तुर्की को देख लें कि तुर्की ओपन फ्रंट पे हमेशा मुखालफत करता रहा इसराइल की और सबसे ज़्यादा करीबी ताल्लुकात उसके इसराइल के साथ हैं और सबसे ज़्यादा उसके जो बिज़नेस का वॉल्यूम है, मैं अगर आपको अदाद शुमार दूँ तो आप हैरान रह जाएंगे। आज भी यानी कोरोना के दौर में और इससे पहले ये जो इतना इनके दरमियान गर्मी सर्दी हुई उसके बावजूद। उसके बाद ईरान को देखें, सबसे बड़ा ठेकेदार ईरान बन, बना रहा पैलेस्टाइन काज का और अरबों के काज का उस सारे का। और हालत ये थी कि कोई दौर भी ऐसा नहीं रहा इंक्लूडिंग इमाम खमैनी। इमाम खमैनी के पहले तीन साल के दौर में ओपनली जो है वो इसराइलियों के साथ उनका लेन देन होता रहा, असला के इशू पे, बहुत सारी चीज़ों पे। जितना ज़्यादा इलीगल आयल उस दौरान ट्रांसपोर्ट हुआ है, ये आप एक बुक भी आई है स्विट्ज़रलैंड बेस्ड एक जो बिजनेसमैन है, जो आयल का बिजनेसमैन, उसने दी। तो इन सब को आप मिला के देखें तो नॉट ये यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और सऊदीज़, ये सारे जो हैं, जो पीछे बातें चलती थी कि जो वली अहद है उसने खुफिया दौरा किया इसराइल का, ये सारी बातें जब इनकी तरदीद होती है तो वो सिर्फ पब्लिक कंजम्पशन के लिए होती है। हकीकत में कोई ऐसी खबर जो होती है ना, वो बिल्कुल ही आप उसको बेसरोपा नहीं कह सकते कि जी फलां ने दौरा किया अनलेस के देयर इज़ उसकी जो है वो कोई वजह हो। तो ये इस तरह के दौरे होते रहे। सऊदी अरब पे पहले से ये बाकायदा प्रूव किस्म की चीज़ है कि वो इसराइल के साथ बहुत बड़ी टेक्नोलॉजी लेता रहा है और उसमें ऐसी टेक्नोलॉजी भी उन्होंने ली है जिसके ज़रिए वो अपने अवाम की जो प्राइवेट इंफॉर्मेशन है, उनकी सर्विलेंस है, उनको मॉनिटर करने का जो तसव्वुर है, वो जो चीनी टाइप, वो भी उसमें शामिल है। तो मैं समझता हूँ कि ये तो एक धोखाधड़ी है एक तो पैलेस्टाइन काज के नाम पे, दूसरा ये धोखाधड़ी और बहुत बड़ा फ्रॉड है मुस्लिम उम्मा के नाम पे कि इनके दरमियान कोई यूनिटी है और ये कोई एक तरह सोचते हैं या इनको एक दूसरे का जो है वो दुख दर्द है। रहा सवाल है इस तरदीद का तो आप मुझे बताएं कि ये तरदीद कैसे हो सकती है? आप राइटर से लेके तो सीएनएन तक जितने बड़े बड़े आपके काबिल एतबार किस्म के इदारे हैं उन्होंने इसको रिपोर्ट किया है कि ये मुलाकात हुई है और अगर ये रिपोर्ट उन्होंने गुज़श्ता पचास साल इस तरह की झूठी नहीं की तो आज आके उनको ऐसी क्या ज़रूरत पड़ गई कि वो बेचारे सऊदी वालों के लिए इस तरह की कोई रिपोर्ट लेके आ जाएंगे। तो सीधी बात यह है कि वो लोगों का रिएक्शन जो है वो देख रहे हैं और चूँकि वहाँ पे जिस तरह की गवर्नमेंट है is not with the consent of the people, कोई कंसल्टिंग प्रोसेस नहीं है, किसी तरह की कोई इस तरह की चीज़ नहीं है, तो उसकी मौजूदगी में ज़ाहिर है वो बहुत ज़्यादा इनसिक्योर फील करते हैं इस तरह की चीज़ों पे, तो इसलिए उसने उनकी तरदीद कर दी। लेकिन ये एक चीज़ बिल्कुल क्लियर है कि अब जो है वो दूसरा बड़ा इन्फ्लुएंशियल मुल्क जो इस्लामी उम्मा आप जिसको कहते हैं उसमें जो है वो सऊदी अरब ही होगा। और दूसरा मैं इसलिए कह रहा हूँ कि तीसरा पाकिस्तान होगा, पहला तो हो गया अरब एमिरेट्स जो है।
जी जी बशानी साहब, देखिए बात आप कर रहे थे, आपने कहा पैलेस्टीनियन कॉज की, आपने जॉर्डन में पैलेस्टीनियन बस रहे हैं उनकी बात की। आप देखिए इसराइल बज़ाते ख़ुद एक छोटी आबादी वाला मुल्क है, हार्डली कोई सिक्स टू सेवन मिलियन लोग रहते हैं और उनमें कोई डेढ़ से दो मिलियन पैलेस्टीनियंस को इजरायली पासपोर्ट मिला हुआ है। तो ये जो आपको और हम सबको धोखा देने के लिए पैलेस्टीनियन कॉज क्रिएट किया गया और हमारी आंखों में धूल झोंकी गई, मैं ये दावे से कहता हूँ और पूछना चाहता हूँ सऊदी अरब और दुनिया से, क्या एक लाख पैलेस्टीनियन को सऊदी अरब में सिटीज़नशिप मिली हुई है? हरगिज़ नहीं मिली हुई। जब से डेढ़ से दो मिलियन पैलेस्टीनियंस को इसराइल में सिटीज़नशिप मिली हुई है। तो हमारे लेफ्ट ने भी, इस्लामिस्टों ने भी कभी इस मामले को सही तौर से समझा ही नहीं, इसको एक बिजनेस कार्ड के तौर पर यूज़ किया। तो क्या ये जो अब करेक्शन है ये माइंडसेट में कहीं होगी? मैं पाकिस्तान की तरफ तो ज़रा बाद में आऊँगा, ये आपको ओवरऑल करेक्शन कहीं होती नज़र आती है?
देखें जी, बिल्कुल ये करेक्शन होगी। आपने लेफ्ट की बात की तो ये आपसे मुराद फार राइट लेफ्ट वाले जो हैं उनका ये बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि वो हर मामले में इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट लोगों के साथ खड़े हो जाते हैं हर बात पे जाके, तो उनका आपस में जो है वो डाकखाना जो कहते हैं ना हमारी ज़ुबान में मिल जाता है। आप कश्मीर में देखें फार राइट लेफ्ट जो है उसका और फार राइट का आपस में जो है वो जाके वो एक उस पे खड़े हो जाते हैं, हालांकि वहाँ बिल्कुल एक डिफरेंट किस्म की सिचुएशन है। इस, इसी तरह पैलेस्टाइन के अंदर जो मूवमेंट है या जो एनार्की है या जो केयास है आप उसको कह लें, वो सारे का सारा को आज़ादी की तहरीक या हुकूक की जंग नहीं है। उसमें बहुत सारे इस्लामिक फंडामेंटलिस्ट हैं, उसमें बहुत सारे ऐसे बरबरियत पसंद किस्म के खून आशाम किस्म के गिरोह भी हैं जिनका काम वहाँ पे कत्ल गारत गरी के नाम पे जो है वो दौलत बनाना और अपने मामलात सीधे करना है। तो उसको आप एक पैकेज के तौर पे डील नहीं कर सकते। तो डेफिनेटली इसमें जो है वो अप्रोच कुछ जो फार राइट की फार लेफ़्ट की जो रही है मुख्तलिफ़ हलकों की वो आपके सामने और उसमें से बहुत सारी गलत है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो साहिब जो रेशनल लोग हैं, जो अपनी थिंकिंग रखते हैं, अपने दिमाग से सोचते हैं, उन उन्हें हमेशा इसको इसी नज़र से देखा है। और हम ये समझते हैं कि पैलेस्टाइनियन के साथ अगर अरब जो है वो होते मुखलिस, तो आप मुझे ये बताएं कि अरबों ने उनके साथ, उनके महाजरीन के साथ जो सलूक किया है वो दुनिया के किसी मुल्क में किया है? यूरोप में आप देखें, फ़लस्तीनी अपने आप को कोई चीफ गेस्ट समझते हैं, नाक से माखी नहीं उड़ाने देते। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है, ये फ्रांस में, ये इधर उधर जहाँ भी आप देख लें, जो लोकल पॉपुलेशन को उन्होंने दीवार से लगाया हुआ है इस नाम पे। लेकिन अरब कंट्रीज़ के अंदर उनके साथ जो हशर होता है वो अगर आप ह्यूमन राइट्स के हवाले से देखें या जो उनकी जो इंसल्टिंग किस्म की ट्रीटमेंट है उसके हवाले से देखें या इवन कत्ल आम के हवाले से देखें, सर हम दूर क्यों जाएं, हमारे अपने जनरल ज़ियाउल हक साहब की आप मिसाल देख लें, ये जो ब्लैक सितंबर वाला वाक़या था जिसमें शाह हुसैन की इनविटेशन में जाके तो उसने इतने फ़लस्तीनी मार दिए थे कि उसमें जो इसराइली वज़ीर आज़म का बयान आया था कि आज तक इसराइल जो है वो इतने फ़लस्तीनियों को नहीं मार सका जितने एक दिन में इन्होंने जो है वो पार कर दिए। तो इन्होंने फिज़िकली उनको एलिमिनेट किया, प्रैक्टिकली उनको सारी अरब दुनिया में उनको लेबर वाइज और मेहनत के हवाले से उनको बुरे तरीके से एक्सप्लॉइट किया, सोशली समाजी सतह पे उनको उन्होंने डिस्क्रिमिनेट किया, ऊपर से जो है वो वहाँ उनकी जो है वो जोक्स और इंसल्ट और इस तरह की चीज़ों का भी एक निशाना रहे। तो मैं ये समझता हूँ कि जितना बुरा तो उनके साथ कैसे कंपेयर कर रहे हैं। इसराइल तो उनको जहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट है उसकी मैं बात नहीं कर रहा, चूँकि कॉन्फ्लिक्ट में ये चीज़ें आपके कंट्रोल में नहीं होती है कौन किसको गोली मार रहा है और कौन किस पे पत्थर चला रहा है। लेकिन इसराइल के अंदर, इसराइल के हदूद के अंदर जो फ़लस्तीनी रहते हैं और जो माइग्रेट होके वहाँ आ गए, आके वहाँ पे बस गए एज ए अरब, उनको उन्होंने पासपोर्ट दिए, उनको उनके इक्वल राइट्स दिए, उनके वो कोई कपड़े उतार के तलाशियाँ नहीं ले रहे या उनके गले में पटे नहीं डाल रहे हैं शनाख्त के लिए। तो वो तो उनके एक डेमोक्रेटिक स्टेट के अंदर।
तो दोस्तों यहाँ पर वीडियो का होता है दी एंड। आप यहाँ से वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। आपने वीडियो में देखकर क्लियरली आपको समझ में आ गया होगा Pakistan media किस तरीके से इसराइल और सऊदी अरेबिया की जो दोस्ती होने वाली है उसे लेकर चिंतित है। आपको पता होगा इजरायली पीएम नेतन्याहू ने सऊदी अरेबिया के प्रिंस एमबीएस मोहम्मद बिन सलमान से एक सीक्रेट मुलाकात की सऊदी अरेबिया जाकर, जिसके बाद ये खबर Pakistan media में आग की तरह फैल गई और Pakistan media इस तरह बौखला गए पाकिस्तानी की इसराइल को हम कंसीडर नहीं करेंगे, बायकॉट यूएई, बायकॉट सऊदी अरेबिया, इस तरह के ट्रेंड पाकिस्तानी ट्विटर में काफ़ी समय से ट्रेंड कर ही रहे थे और अब ये आग में घी डालने का काम कर दिया नेतन्याहू ने। तो दोस्तों पाकिस्तान अब इस तरीके की बातें कर रहा है, सऊदी अरेबिया काफिर ये वो, इस तरीके की बातें कर कर पाकिस्तान डेफिनेटली अपने पैरों में कुल्हाड़ी मार रहा है। जो पाकिस्तान का सपना है मुस्लिम उम्मा का लीडर बनने का, इमरान खान का, शायद वो पाकिस्तान में और चार चांद लगा देगा। उनकी जो समझ रहे हो आप मुस्लिम देशों में जो अहमियत है उसे और नीचे ले जाने में। तो वही बताया हामिद वसानी और ताहिर गोरा ने। तो आपको क्या लगता है पाकिस्तान किस दिशा में जा रहा है जो इसराइल को कंसीडर नहीं करना चाहता है? हालांकि पाकिस्तान के कुछ पत्रकार ऐसा मानते हैं, जैसे कि कामरान शाहिद और कामरान खान, जिन्होंने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर किया था कि इसराइल को लेकर पाकिस्तान को एक नई पॉलिसी बनानी चाहिए। तो ऐसा कुछ उन्होंने शेयर किया था, जिसके बाद कमेंट बॉक्स में उन्हें इतनी गालियां पड़ी थी। मतलब पाकिस्तान के जो यूथ है उनके अंदर इसराइल को लेकर इतनी ज़्यादा हेटनेस है कि उसका कोई रिकॉर्ड नहीं है। तो इससे हमें क्या लेना देना, हमें तो बस चाहिए एंटरटेनमेंट, वो आपको इन वीडियो से मिल रहा है। तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।